नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत ही कमाल की स्पेशल और बहुत ही लाजवाब चमत्कारी औषधि बताने वाला हूँ। आपको सिर्फ एक काम करना है और हमेशा जवान रहना है। तो ध्यान से वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और हमारे चैनल में अगर पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल में सेलेक्ट कर लीजिए और देखते रहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में और आपको बताते हैं वो ऐसी कमाल की एक औषधि जिसका अगर आप प्रतिदिन प्रयोग करते हो थोड़ा सा, यानी अगर उस फल को एक फल खा लेते हो, यानी एक फल आपको प्रतिदिन खाना है, ज़्यादा नहीं खाना है, सिर्फ एक फल। अगर आज मैं अभी आप लोगों को जो फल बताने वाला हूँ उस फल को यदि आप रोज़ाना एक फल खाते हो चबा चबा करके, तो गारंटी के साथ मैं कहता हूँ हंड्रेड परसेंट आप कभी बूढ़े होकर भी बूढ़े नहीं होंगे। जवानी हमेशा आपकी उछाले मारती रहेगी, आप हमेशा एंजॉय करते रहोगे और जो भी देखेगा आपको खुश हो जाएगा, क्योंकि आपकी फिटनेस, आपकी शक्ति, आपका बाहुबल लोगों के नज़रों के सामने हमेशा झलकता हुआ दिखाई देगा। तो इस तरह से शरीर के हर एक अंग में उमंग भर देने वाला, जोश जुनून पैदा कर देने वाला, कांति बढ़ा देने वाला, हाजमा सुधार देने वाला, शरीर के हर एक अंग को फिर से जवां बना देने वाला एक ऐसा फल, दिव्य औषधि, चमत्कारी औषधि, एक रसायन जो कि आपके शरीर के अंदर जो रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, वीर्य, इन सातों धातुओं को बढ़ाता है, पुष्ट करता है, उनकी वृद्धि करता है। दोस्तों, और यह ऐसा नहीं है कि इस फल को सिर्फ पुरुष ही खा सकते हैं, महिला भी खा सकता है, बच्चे भी खा सकते हैं, चाहे जो भी उम्र हो आपकी, वह हर उम्र के बूढ़े, बच्चे, यंग लड़कियां, नौजवान, हर कोई खा सकता है। सिर्फ एक फल खाना है और चबा चबा के अच्छी तरह से खाना है, पूरी तरह से लार में मिक्स करके खाना है। और यह फल आपको अगर वीडियो देखोगे पूरी तरह से तो मैं आपको बताऊंगा पूरे साल भर आपको किस तरह से आसानी से मिल जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और लाइक के बटन अभी से दबा दीजिए, क्योंकि मैं आज जो बताने वाला हूँ बहुत ही कमाल की धमाका जानकारी बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपको इसकी पूरी विस्तार पूर्वक जो शरीर के अंग में किस तरह से कौन-कौन से रोग को ख़त्म करता है उसे बता देता हूँ। तो वैसे तो ऐसी कोई भी समस्या नहीं है जो यह फल आसानी से ठीक ना कर सके। तो मैं आपको बताना चाहूँगा फिर भी यह पेट के समस्त रोग को ठीक करता है, यानी गैस, कब्ज, एसिडिटी, अफारा, गैस में पेट फूल जाना, इस तरह की पेट रोग की तमाम समस्या सिर्फ एक फल से ठीक होता है। और जब पेट पूरी तरह से ठीक हो जाता है और अच्छी तरह से इस फल को चबा चबा करके खाते हो तो आपके मुंह में लार इतना ज़्यादा बनता है कि पाचन क्रिया भी तेज हो जाती है और बहुत जल्द आपकी खाया पिया पच जाता है और शरीर में अच्छी तरह से उसका रस का निचोड़ होकर के सातों धातुओं का निर्माण करने लगता है और समय से पहले बुढ़ापा नहीं आता है। स्त्रियों की सफ़ेद पानी की शिकायत बंद हो जाती है। स्त्रियों के कमर घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। स्त्रियों की हर प्रकार की कमजोरी का नाश कर देता है। पुरुषों की हर प्रकार की कमजोरी का नाश कर देता है। यह स्त्री पुरुष दोनों को तेजस्वी, ओजवान और स्फूर्तिवान बनाता है।
तेजस्वी
काम शक्ति से भरपूर लबालब कर देता है। अगर बच्चे खाते हैं तो बच्चे को बहुत जल्दी शरीर में ताकत बढ़ने लगती है, उनकी बौद्धिक क्षमता बढ़ने लगती है, हड्डियां मजबूत होती है, उनका कद काठी अच्छा होता है, विकास होने लगता है और उनकी जो मेमोरी पावर है वह तेज हो जाता है। पढ़ने लिखने में बहुत अच्छे से उनको मन लगता है और तेज़ी से हर चीज़ पढ़ा हुआ याद रहता है। तो इस तरह से दोस्तों यह फल यह बहुत ही अद्भुत और दिव्य औषधि फल है। आप लोग इसे जानते हैं, मेरे ख्याल से हर कोई जानता है इसे, कोई नहीं जानता ऐसी कोई बात ही नहीं है, इसे हर कोई जानता है। सिर्फ जानना है आपको तो इसे खाने का तरीका, इसे लेने का तरीका। अगर आप पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं टिकते हैं आप पत्नी के सामने या फिर किसी भी स्त्री को देखकर सर झुका कर के चलते हैं, शर्मिंदगी महसूस करते हैं, किसी भी प्रकार से अपने अंदर शरीर में हीनता महसूस करते हैं, तो ये सारी समस्या आप भूल जाइए और से जो बता रहा हूँ उस तरीके से इस फल को खाना शुरू कर दीजिए।
के आज
हर प्रकार की जो शीघ्र पतन, नपुंसकता, नामर्दी, नसों की समस्या या घुटनों में दर्द, कमजोरी, थोड़ी सी काम करने में सांस फूलने लग जाता है या फिर दौड़ नहीं सकते, काम नहीं कर सकते, मन नहीं लगता, तमाम तरह की जो कमजोरियां है वह दूर हो जाती है। अगर आपको खुल के पेशाब नहीं आता तो खुल के पेशाब आएगा, ऐसा पेशाब आएगा कि आपको लगेगा कि मैं पेशाब जो कर रहा हूँ वह सामने बहुत दूर दो तीन हाथ जा कर के बोर की तरह पानी फेंक रहा है गदगद से, और आपको पेशाब करने में मज़ा आ जाएगा। अगर आपका पेट साफ नहीं हो पा रहा है तो वह भी बहुत जल्द, इतना जल्द साफ होगा इसको खाने से कि आप भी कहोगे अरे वाह, इतनी जल्दी मेरा टॉयलेट समाप्त हो गया। आपको चमत्कार जैसा लगेगा, हर एक चीज़ सुधर जाएगी, आपकी आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी, बाल जो सफ़ेद हो रहे हैं वो काले हो जाएंगे, मजबूत घने घुंघराले हो जाएंगे, चमकदार हो जाएंगे, आपकी नसों में जान आ जाएगी, अंदर से आपको मजबूती मिलेगी। तो इतना तारीफ़ कर रहा हूँ इस फल का, तो इसमें बहुत ही कुछ चमत्कारी गुण होगा या फिर गजब की फ़ायदे होंगे।
तो दोस्तों चलिए अब मैं आप लोगों को बता ही देता हूँ उस फल को कि उसका नाम क्या है और उसको खाना कैसे है। तो दोस्तों मैं पहले भी बता चुका हूँ, उसे आप सभी लोग जानते हैं। उस फल का नाम है आंवला। आंवला का फल, आंवला के फल को कौन नहीं जानता। आंवला का कच्चा फल यदि आप आंवले के सीजन में आपको मिलता है तो बिल्कुल मत चूकिए। आंवला के फल जैसा रसायन दुनिया में शायद नहीं है। तो आप आंवले के कच्चे फल को सिर्फ एक फल अगर सुबह खाली पेट चबा चबा करके खाते हैं और उसके बाद एक घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है। उसके बाद ही जो खाना है वो खाना है, नाश्ता या भोजन जो भी आप जैसे भी खाते पीते हैं खा लीजिए, लेकिन आंवला का फल चबा चबा करके खाएं, अच्छी तरह से उसको लार में मिक्स करके खाएं और एक घंटे तक कुछ भी ना खाएं। उसके बाद आप जो भी खा सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि हम आंवले का फल पूरे साल भर वर्ष भर नहीं खा सकते तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको सूखा आंवला मिल जाएगा। सूखा आंवला जो पंसारी के यहाँ से आसानी से मिल जाता है औषधालय में। आप कहीं भी आयुर्वेदिक औषधालय केंद्र में जाओगे तो वहाँ बोलोगे कि हमें सूखा आंवला चाहिए, सेठ पंसारी के यहाँ भी बोलोगे कि सूखा आंवला मिलेगा तो आसानी से आपको मिलेगा। तो सूखा आंवला ले आइए और सूखा आंवला को पीस करके उसका पाउडर बना लीजिए। पाउडर बना करके रोज़ सुबह और सोने से आधा एक घंटा पहले आपको सूखा आंवला का पाउडर लेना है, एक या दो चम्मच की मात्रा में। अगर आपको देसी गाय का दूध मिल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही आप गुनगुने पानी के साथ रात को ले सकते हैं और सुबह ठंडे पानी के साथ ले सकते हैं, मतलब सामान्य पानी, न ठंडा न गर्म। अगर इस तरह से आप लगातार एक माह तक यूज़ भी कर लेते हैं, एक माह तक खा लेते हैं, तो मैं गारंटी चैलेंज के साथ कहता हूँ आपके शरीर का काया पलट जाएगा, आपका हर प्रकार की समस्या कमजोरी दूर हो जाएगी, चाहे गुप्त रोग है चाहे कोई भी और रोग है, स्त्री का हो या पुरुष का हो या फिर बच्चों का हो या फिर किसी भी उम्र का हो, हर प्रकार की समस्या को दूर करने वाला एक अति चमत्कारी दिव्य औषधि है आंवला का फल। यह रसायन है, शरीर में पूरी तरह से अंग अंग को जवान बना देता है और जवानी झलकने लगता है। भले ही आप बूढ़े हो चुके होंगे लेकिन बुढ़ापे में भी आपको जवान की जैसा स्फूर्ति और ताकत अगर बनी रहे ऐसा चाहते हैं तो आप निश्चित रूप से प्रतिदिन कच्चे आंवले का फल चबा करके खाइए या फिर सूखे आंवले का पाउडर हर दिन एक दो चम्मच की मात्रा में खाइए। फिर देखना आपको किसी भी प्रकार की कोई कमजोरी नहीं रहेगी। तो दोस्तों आज के बाद आप आंवला खाना शुरू कर दीजिए, स्वस्थ हैं वो भी और अस्वस्थ हैं वो भी। फिर आप देखना एक दो महीने के बाद कैसा चमत्कार होता है। अगर आप इसे लगातार साल भर खा लेते हैं तो मैं गारंटी देता हूं आपका पूरा शरीर की काया पलट जाएगी, एक दो महीने में ही फर्क दिख जाएगी।
और आप हमेशा इसको ऐसे ही खाना चाहेंगे, अपनी डेली रूटीन में शामिल करना चाहेंगे, क्योंकि यह आपको हमेशा जवान, मर्द और फिट बना करके रखेगा। तो नमस्कार दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं किसी और अच्छी औषधि वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।